ओम शांति। चार अक्टूबर। आज बाबा जोर दे रहे हैं कि तुम्हें योग युक्त रहने की भिन्न भिन्न युक्तियां निकालनी चाहिए, और जब तुम आपस में मिलते हो तो यही वार्तालाप करो कि हम भोजन पे कैसे याद करते हैं, कितनी याद रही, घूमने जाते हैं तो ऐसे ऐसे याद करते हैं। आपस में बातें करो। जो बाप हमें विश्व की बादशाही देता है उसे हम कैसे भूल सकते हैं। बाबा अपना भी अनुभव सुनाते हैं। ब्रह्मा बाबा, भोजन पर बैठता हूँ, सोचता हूँ पूरा समय याद में रहकर खाऊंगा, लेकिन बुद्धि इधर उधर चली जाती है क्योंकि काम काज के बोझ बहुत रहते हैं, तो बच्चों को भी मेहनत लगती होगी। फिर भी चार्ट लिखना है, मेहनत करनी है, लेकिन बच्चे थक जाते हैं चलते चलते, छोड़ देते हैं चार्ट लिखना। लेकिन इस याद की यात्रा में तुम्हें थकना नहीं है, इसमें बहुत अतीन्द्रिय सुख है। इसलिए गायन है, अतीन्द्रिय सुख पूछना हो तो गोपी वल्लभ के गोप गोपियों से पूछो, वो गोप गोपियां तुम ही तो हो। शास्त्रों में तुम्हारा ये गायन है। तुमने साक्षात्कार किए थे, शुरू में किए थे, फिर अंत में करेंगे कि सतयुग में कैसे एक राज्य होता, एक धर्म, एक भाषा, द्वैत है ही नहीं, कोई लड़ाई झगड़ा है ही नहीं। तुम कैसे खानियों से, गुफाओं से हीरे सोने भर कर ले आते हो। पुष्पक विमान होंगे वहां, बिल्कुल एक्सीडेंट प्रूफ, कोई खतरा नहीं होगा। बहुत सुंदर दुनिया है वो। तुम जानते हो वहां लक्ष्मी नारायण राज करते थे। इन्होंने कैसे राज पाया था, कहाँ चला गया, किसी ने इन पे अटैक किया है क्या, इन्होंने कहीं हरा दिया है क्या अपना राज। तुम इनके चित्र के सामने बैठकर ऐसा विचार Manthan करो, कैसे रावण राज शुरू हुआ, सब कुछ खत्म हो गया, पवित्रता खत्म हो गई है। पवित्रता आ गई तो बहुत सारे अर्थक्वेक्स हो गए। अब फिर से तुमने अर्थक्वेक्स का साक्षात्कार किया हुआ है, बहुत बड़े-बड़े अर्थक्वेक्स होंगे, सब कुछ नष्ट कर डालेंगे।
चोर भी तुम्हें लूटने आएंगे, लेकिन तुम याद में खड़े रहेंगे। चोर तुम्हारा शक्ति स्वरूप देखकर भाग जाएंगे। तुमने ये सब साक्षात्कार किए हैं। तो अंत में फिर साक्षात्कार होते रहेंगे और तुम अतीन्द्रिय सुखों में रहेंगे। बाबा तुमसे कुछ मांगता नहीं है, बाबा तो दाता है। बहुत सुंदर शब्द बोले हैं, मैं तो भारत को फूलों का बगीचा बनाकर तुम्हें दे देता हूँ, तुम वहाँ बहुत सुखी रहेंगे। तो बाबा हमें हमारे भविष्य की भी याद दिलाते हैं और वर्तमान पुरुषार्थ भी तेज करा रहे हैं। तुम्हें याद के बल से पवित्र बनना है। तुम पावन बन जाओगे, फिर तुम्हें पावन शरीर मिल जाएगा। तुम ये पतित शरीर छोड़ देंगे, संपूर्ण पावन तुम सतयुग में ही कहलाएंगे। अब मैं आया हूँ, तुम्हारे सम्मुख बैठा हूँ, बहुत अपार खुशी होनी चाहिए तुम्हें। बहुत सुंदर शब्द फिर से बोले, मैं जीवन भर तुम्हें साथ देता हूँ। विचार कर लें, कितनी सुंदर बात कही। तुम्हें पवित्र बनाने आ गया हूँ, मैं तुम्हारा बाप, टीचर, सदगुरु हूँ। ये याद करना चाहिए। ये भी योग हो जाएगा। चलते फिरते बैठकर भी याद रखना चाहिए, हमने चौरासी का चक्र पूरा किया, पांच हजार वर्ष की यात्रा हमने पूरी की। अब अंत आ गया है, अब बाबा के साथ हमें घर वापस जाना है शांति धाम में। तुम सब शांति मांगते थे ना, मुझे शांति देवा कहते हो। हे शांति देवा आओ, हमें शांति दो। तो शांति शांति धाम में भी है और शांति सुख धाम में भी है। वहाँ बहुत शांति रहती है, अपार सुख भी है, तो शांति का राज भी है। तो तुम्हें कड़ी मेहनत करनी है, क्योंकि राजाई पानी है। न थकना है न डरना है। ये खेल बना बनाया है, तुम जानते हो। ये धरा विशाल कर्म क्षेत्र है। तुम आत्माएं शांति धाम से यहाँ अपना पाठ बजाने आए हो। बनी बनाई बन रही है। कुछ भी हो जाए, किसी की मृत्यु हो जाए, तुम्हें रोना नहीं है, क्योंकि जो कल पहले हुआ था वही हो रहा है। ड्रामा पर तुम्हें अचल अडोल होकर रहना है। ये बाबा की दूसरी बहुत सुंदर बात है। ड्रामा को याद करते रहो, साक्षी होकर इस खेल को देखते रहो। सभी आत्माएं अपना अपना पार्ट बजा रही हैं और अब ये खेल पूरा हो रहा है। तुम सबको वापस अपने धाम चलना है। मैं आ गया हूँ, तुम्हारे सम्मुख बैठा हूँ। तुम कितने समय से मुझे बुलाते थे, अब मैं तुम्हारी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर रहा हूँ। तुम्हें पवित्र बनना है, बस इतनी मेहनत करनी है, एक जन्म पवित्र बनना है, जन्म जन्म प्रारब्ध पानी है, सुख पाना है। तो हमें सोचना है भगवान हमें पूरा जीवन भर साथ देने आ गया है। कितनी अच्छी बात है, हमें उसका साथ लेना है और योग की भिन्न भिन्न युक्तियां अपनानी है, भिन्न भिन्न तरह से बाबा की याद में रहना है। चलते फिरते भी, कामकाज करते, उठते हुए, सोते हुए, पानी पीते, भोजन खाते, जैसे बाबा ने उदाहरण दिया, भोजन बनाते, तो भिन्न भिन्न हम तरह के प्रोग्राम बनाएंगे तो याद सहज हो जाएगी और अभ्यास करते करते हम योग युक्त हो जाएंगे और ये योग हमें संपूर्ण पवित्र बना देगा। तब इस धरा पर पवित्र दुनिया आ जाएगी। बाबा कह रहे मैंने ये यज्ञ रचा है, तुम इस यज्ञ के ब्राह्मण हो, तुम सारी आहुति इस यज्ञ में डाल रहे हो। वरदान है स्वयं को झुकाकर चलने वाले और दूसरों को झुकाने वाले, निमित्त और नम्र चित्त भाव, जो अपने हर कर्मों को बाबा के आगे अर्पित कर देते हैं, झुक कर चलते हैं, वे नम्र चित्त बन जाते हैं। हमें नम्र चित्त बनना है, ये नहीं सोचना है कुछ दूसरे झुकें कुछ हम झुकें, झुकना ही झुकाना है। तो संस्कारों में झुक कर चलना है, व्यवहार में झुक कर चलना है। और जब हम श्रेष्ठ स्थिति में स्थित हो जाएंगे तो दूसरे भी हम सबके आगे झुकेंगे। ये है हमारी नम्र चित्त स्थिति। स्लोगन है, अब समस्या स्वरूप नहीं, समाधान स्वरूप बनो। तो आज का हमारा अभ्यास रहेगा भोजन खाते, भोजन बनाते, पानी दूध चाय पीते, अच्छा योग अभ्यास करेंगे। मैं परम पवित्र आत्मा हूँ, ये अभ्यास करते हुए बाबा की पवित्र किरणें मुझ पर पड़ रही हैं और मेरी आंखों से भोजन पर, पानी पर पड़ रही हैं। ऐसे अभ्यास के द्वारा हम अपने कर्म करेंगे, शाम तक बहुत सुखद फीलिंग होगी। ओम शांति।